Hello everyone, welcome back to the channel. तो सो स्टूडेंट्स के काफ़ी ज़्यादा कमेंट आ रहे थे रिगार्डिंग एडमिशन से रिलेटेड एंड उन सभी कमेंट्स एंड सभी डाउट्स को इसी वीडियो में मैं सोल्व करने वाली हूँ। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को बताऊँगी कि कितने परसेंटाइल वाले कैंडिडेट्स हैं जिनको फर्स्ट राउंड counselling के लिए अप्लाई करना है एंड उसके साथ साथ मैं आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप बताऊंगी, जो कि काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट्स के डाउट थे कि हमें समझ नहीं आ रहा है कुछ भी, तो सभी के सभी डाउट इसी वीडियो में जो है सोल्व करने वाली हूँ। तो आप लोगों को जो है कमेंट कर देना, अदरवाइज़ आप लोग जो है अपनी क्वेरी डाल सकते हैं इंस्टाग्राम पे भी, वहाँ से भी मुझे जो है आप लोगों के डाउट्स पता लग जाते हैं। तो चलो हम लोग बात कर लेते हैं कंप्लीट इस वीडियो में जो है बात करने वाले। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन को ऑन कर दे ताकि ऐसी ही लगातार अपडेट्स इन्फॉर्मेशन आप सभी को मिलती रहे। सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं कितनी परसेंटाइल वालों को फर्स्ट राउंड counselling के लिए अप्लाई करना है, जो कि काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट्स के डाउट थे। तो मैं आप लोगों को बता दूं कि pgi rohtak जो एंट्रेंस एग्ज़ाम हुआ उसमें परसेंटेज या फिर मैं बोलूँ मार्क्स एंड परसेंटाइल यहाँ पर ऑलमोस्ट हमें सेम देखने के लिए मिल रहे हैं। फिफ्टी फाइव परसेंट यहाँ पर परसेंटाइल है, फिफ्टी फाइव परसेंटाइल है, तो ऑलमोस्ट कैंडिडेट्स के मार्क फिफ्टी सेवन है, ऐसे परसेंटाइल दे रखी है। तो आप लोग ये मान के चल सकते हैं जो परसेंटाइल हमें देखने के लिए मिली एंट्रेंस एग्जाम में वो जितने मार्क्स हैं ऑलमोस्ट उन्हीं के इक्विवेलेंट हमें देखने के लिए, मतलब परसेंटाइल ऐसा नहीं रहा कि परसेंटाइल कुछ अलग रही। तो इस वजह से जो है आप लोगों को ज़्यादा परसेंटाइल के बारे में नहीं सोचना चाहें, आप लोगों का एडमिशन परसेंटाइल से कराया जाए, आप लोगों का चाहे एडमिशन परसेंटेज से कराया जाए, यानी कि मार्क्स से कराया जाए। जो आप लोगों का क्राइटेरिया जो हाँ डिसाइडेड क्राइटेरिया है वो यहाँ पर ऑलमोस्ट जो है सेम रहने वाला है, वो यहाँ पर चेंज नहीं होने वाला। Because pgi rohtak का जो एंट्रेंस एग्जाम हुआ उसमें जितने मार्क्स हैं ऑलमोस्ट उतनी ही परसेंटाइल जो हमें बनती दिखाई दे रही है। तो यहाँ पर आप लोग ये मान के चल सकते हैं जितनी अपनी कट ऑफ थी उसी से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन यहाँ पर लगने वाली, मतलब जितनी आप लोगों ने कट ऑफ देखी थी उतनी ही कट ऑफ परसेंटाइल के अकॉर्डिंग भी यहाँ पर रहने वाली है। तो कितने यहाँ पर परसेंटाइल से ज़्यादा वाले कैंडिडेट्स को जो है यहाँ पर लाइक फर्स्ट राउंड counselling के लिए फिल करवाया जाएगा। तो चाहे आप लोगों का एडमिशन परसेंटाइल से हो जाए या फिर परसेंटेज से हो जाए, आप लोगों को बिल्कुल भी नहीं घबराना है। तो फर्स्ट राउंड counselling के लिए मैं आप लोगों को बता दूं कि third three times more candidates को इनवाइट किया जाता है। तो थ्री टाइम्स मोर कैंडिडेट्स में ऑलमोस्ट जो रहेंगे वो यहाँ पर जो जनरल कैटेगरी से जो बिलोंग करते हैं जो कैंडिडेट्स वो 110 प्लस जो मार्क्स हैं जिनके, ठीक है, उनको यहाँ पर उसके साथ साथ मैं आप लोगों को बता दूं कि अदर कैटेगरीज में हमें जो रहेगा वो नब्बे से कम वाले कैंडिडेट्स को भी इनवाइट किया जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो रहेगा ऑलमोस्ट ये आप लोग बोल सकते हैं कि इतने परसेंटाइल या फिर आप लोग ये बोल सकते हैं इतने मार्क्स वाले जो कैंडिडेट्स हैं उनको राउंड ऑफ counselling के लिए, फर्स्ट राउंड ऑफ counselling के लिए यहाँ पर जो रहेगा लाइक इनवाइट किया जाएगा। अभी जो सेकंड सबसे ज़्यादा डाउट था कि हमें समझ नहीं आ रहा है कि हमें जो रहेगा counselling के लिए अप्लाई कैसे करना है, तो वो मैं आप लोगों का जो है इस वीडियो में सोल्व करने वाली हूँ। मैं आप लोगों को बता दूँ कि वीडियो देखने के बाद आप लोगों को कहीं पे भी सर्च नहीं करना है। जितने भी वीडियो से रिलेटेड यूज़फुल लिंक रहते हैं डिस्क्रिप्शन में मैं पहले ही प्रोवाइड कर देती हूँ ताकि आप लोगों को बिल्कुल भी प्रॉब्लम ना हो। जैसे मैं आप लोगों को वीडियोज़ में बताती हूँ कंप्लीट प्रोसेसर, तो उनका जो लिंक रहता है डिस्क्रिप्शन में हमेशा प्रोवाइडेड रहता है। तो आप लोगों को सिंपली डिस्क्रिप्शन ओपन करना है, वहीं से आप लोगों को जो है लिंक को ओपन करके यहाँ पर आ जाना ऑफिशियल वेबसाइट पर। जैसे ही आप लोग ऑफिशियल वेबसाइट पर आएंगे तो आप लोग देख सकते हैं हम लोग ऑफिशियल पे हैं ना। आप लोगों को थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करना होगा, ठीक है। counselling के लिए थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करना होगा। आप लोग देख सकते हैं एडमिशन ओपन 2021 से 2022 रजिस्टर का जो ऑप्शन है हमें देखने के लिए मिल रहा होगा। यहाँ पर हमें रजिस्टर नहीं करना है। रजिस्टर के नीचे एग्जिस्टिंग यूज़र लॉगिन पे हमें क्लिक करना है, because हम लोग जो है पहले ही यहाँ पर अपना जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो यहाँ पर कंप्लीट कर चुके हैं। अभी हमें counselling से रिलेटेड जो है फॉर्म अप्लाई करना है। तो सिंपली आप लोगों को जो रहेगा लॉगिन पे आप लोगों को क्लिक कर देना है। आप लोगों की जो जितनी भी डिटेल्स हैं वो यहाँ पर जो है आ जाएंगी, ठीक है। जैसे कि कोई एप्लीकेशन नंबर है या नहीं है, एप्लीकेशन कंप्लीट है, ठीक है। ऐसी डिटेल्स जो आप लोगों को देखने के लिए मिल जाएंगी, ठीक है। तो ये आप लोग जो है स्क्रॉल डाउन करना चाहते हैं तो स्क्रॉल डाउन भी कर सकते हैं। नो कैरी रेज, ऐसी चीज़ें आप लोगों को देखने के लिए मिल जाएंगी, ठीक है। अभी आप लोगों को रहेगा कि आप लोगों को कहाँ से अप्लाई करना है counselling के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोगों को एप्लीकेशन कंप्लीटेड, तो सिंपली आप लोगों को इस ऑप्शन पे जो है क्लिक कर देना होगा, है ना। आप लोगों के सामने जो है ओपन हो जाएगा कम्प्लीटली, ठीक है। जैसे कि ऑप्शंस होते हैं अपने एप्लीकेशन फॉर्म लाइक कंप्लीटेड का, डाउनलोड एडमिट कार्ड का, ऐसे आप लोगों के सामने choice filling का ऑप्शन जो है आने वाला, जो कि मैं आप लोगों को दिखा देती हूँ। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर ऑप्शंस आ चुके हैं, वह जैसे कि एडमिट कार्ड का हो गया, जैसे कि एप्लीकेशन फॉर्म का, रिसिप्ट का यहाँ पर हो गया, ठीक है। तो यहीं पर हमें जो है ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा रिगार्डिंग choice filling, ठीक है। choice filling से रिलेटेड ऑप्शन यहाँ पर होने वाला है, ठीक है। तो यहीं पर आप लोगों को जो है अप्लाई करना होगा, आप लोगों को लॉगिन करके अप्लाई करना होगा। ऐसे आप लोगों को UHSR पे सर्च नहीं करना है कि हमें कहाँ से लिंक मिलेगा अप्लाई करने के लिए। यहाँ पर आप लोगों को ऐसे अप्लाई होगा। उसके साथ साथ प्रीवियस वीडियोस में मैं आप लोगों को बता चुकी हूँ कि choice filling को आप लोगों को बहुत ही ध्यान से करना है। choice filling यहाँ पर डिसाइड करता है कि आप लोगों का सिलेक्शन होगा या नहीं होगा। बाकी वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। अभी तक ये जो है choice filling का ऑप्शन नहीं आया, ठीक है। तो मैं आप लोगों को बता देती हूँ अभी तक choice filling का ऑप्शन नहीं आया है। जैसे ही आएगा तो मैं आप लोगों को गाइड कर दूँगी कि आप लोगों को फर्स्ट जो है रहेगा उस पर किस कॉलेज को रखना है, सेकंड पे किस कॉलेज को रखना है, उसी के अकॉर्डिंग आप लोगों को जो है कॉलेजेस को प्लेस करना है, जिससे कि आप लोग अपने जो डिज़ायरेबल अमाउंट या फिर मैं बोलूँ कि आप लोगों को जो डिज़ायर का जो कॉलेज रहेगा वो आप लोग ले पाएंगे, ठीक है। तो ये सिंपल सी प्रोसेस थी, हम लोगों ने डिस्कस कर लिया। बाकी मिलेंगे एक नेक्स्ट न्यू अपडेट के साथ, नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you.